यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ NEHRU ELWIN पॉलिसीज़ एंड साधुस को लेके क्या चक्कर है एंड वेरियर एल्विन का अपने पार्ट वन टू एंड थ्री अगर नहीं देखा है प्लीज़ उसको देख के आइए पहले, फिर आप पार्ट फोर देखिएगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो पहले आपको सब ये पता ही होगा कि जवाहरलाल नेहरू इंडिपेंडेंस के बाद फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, तो उनके ऊपर बहुत प्रेशर था लाइक रिफॉर्म्स या फिर पीपल के बेटरमेंट्स के लिए लॉज या फिर नॉर्म्स बनाना। तो पीपल मीन्स इंडिया का पूरा पीपल, तो पूरे पीपल में ट्राइबल कम्युनिटी भी पड़ रहा था, क्योंकि मैंने पहले भी बोला है इंडिया का एट परसेंट जो पॉपुलेशन है वो ट्राइबल कम्युनिटी है। तो तब उस टाइम पे क्या था, नॉर्थ ईस्ट में बहुत ज़्यादा, आपको पता ही है नॉर्थ ईस्ट मतलब कौन सा साइड, आसाम, मेघालय, सेवन सिस्टर, वो वाला साइड, वो साइड में आपको पता है बहुत सारे ट्राइब्स रहते थे। तो उस साइड के बेसिस में आ, उनको रूल्स बनाना था या फिर नॉर्म्स बनाना था जिससे कि उनका सेंटिमेंट्स, ट्राइबल लोगों का सेंटिमेंट्स ना हर्ट हो, उन, उन उनको उनको ऐसा कोई व्यक्ति चाहिए था जो कि वो सब रिसर्च कर पाए या फिर उनको समझे, वैसा कोई व्यक्ति। और उस टाइम पे क्या था, बहुत कम लोग थे जो कि ट्राइबल स्टडीज़ करते थे या फिर ट्राइबल लोगों के बारे में सोचते थे, और जो करते भी थे वो शायद सेल्फिश होते थे या फिर अपने मतलब के लिए करते थे। But Verrier Elwin was one of the person, उनको लगा कि बेस्ट पर्सन जो विदाउट अपने बारे में सोच के, फ़ायदे के बारे में सोच के, ट्राइबल कम्युनिटीज़ के बेसिस के डीप अंदर तक सोचता है। तो उन्होंने अपॉइंट किया ट्राइबल सॉरी वेरियर एल्विन को ट्राइबल कम्युनिटीज़ के अफेयर के बारे में स्टडी करने के लिए, मतलब उनको एक्चुअली अपॉइंट किया as an adviser on tribal affairs for the administration of North Frontier Agency. तो उनको उन्होंने बोला कि आप जाके दो बुक्स लिखिए। तो दो बुक्स का नाम आपको वीडियो में भी सामने लिख जाएगा, बट अभी नहीं आ रहा स्लाइड, तो मैं बोल दे रही हूँ, ये रहा the philosophy of North East Frontier जो उन्होंने लिखा था 1947, North East Frontier N E F A short form है, a new deal for tribal India. Nehru पे कहने पे कि नेहरू ने बोला था जाके नॉर्थ इंडिया को स्टडी करो, उनका रूल्स नॉर्म्स वॉर्म देखो, तो उन्होंने वेरियर एल्विन ने ये दो किताब लिखा था, इसको प्लीज़ मेंशन कीजिएगा। But the North East Frontier, the philosophy of North East Frontier main and important book. ये जो दो बुक्स है इनको बहुत ज़्यादा वाह वाह मिला था, इसको बहुत ज़्यादा तारीफ़ मिला था। लाइक मिनिस्टर से नेहरू ने बोला था कि ये ये जो बुक्स है बहुत बहुत अच्छा है, अगर मुझे कभी नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर को छोड़ के बाकी किसी ट्राइब्स के बारे में बुक लिखना हो then I will definitely use this book. उन्होंने इस इस बुक को लाइक सबको बोला था कि पढ़ने को जो भी नॉर्थ मतलब नॉर्थ ईस्ट एजेंसी से रिलेटेड थे उनको बोला था please study this book because ये बुक में बहुत डिटेल्स में बहुत कुछ स्टडी किया हो या फिर लिखा था। तो वेरियर एल्विन ने मिलके और आ, क्या बोलते हैं उसको जवाहरलाल नेहरू ने मिलके एक आ, ये साइन किया था उसको बोलते हैं पंचशील एग्रीमेंट। क्या बोलते हैं उसको? पंचशील एग्रीमेंट। एंड क्यों बोलते हैं पंचशील एग्रीमेंट और उसके क्या क्या फीचर्स है वो मैं आपको बता रही हूँ। तो ये जो नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर मतलब नॉर्थ इंडिया के नॉर्थ साइड के बेसिस में पाँच प्रिंसिपल हुआ था उसके लिए पंचशील बोलते क्योंकि इसमें पाँच प्रिंसिपल्स था। ये जो पंचशील एग्रीमेंट साइन किया था जवाहरलाल नेहरू पे, ये एग्रीमेंट में आ, आ, क्या बोलते हैं वेरियर एल्विन ने बहुत सहायता किया था जिससे कि ये एग्रीमेंट साइन हो पाए और इसमें जो पांच फीचर्स है वो वेरियर एल्विन ने ही कहने पे उन्होंने साइन किया था। तो वो वेरियर एल्विन ने यहाँ पे एडवाइज़र का काम किया था। तो जो पांच फीचर्स है आप देख पा रहे हो, मैं स्क्रीन में भी देख रही हूँ, प्लीज़ रीड दिस केयरफुली, मैं एक्सप्लेन कर दे रही हूँ। फाइव फीचर इंग्लिश इंग्लिश में आप पढ़ सकते हो, मैं हिंदी में समझा दे रही हूँ। उन्होंने बोला था जो ट्राइबल पीपल है उनको खुद से डेवलप होने दो, उनको हम लोग कुछ थापे के नहीं कि ये करो वो करो, खुद से हम उनको फोर्स नहीं करेंगे डेवलप होने में या फिर आ, ये करने में। आ, और उन्हें बोला था उन वो जो भी करते हैं उनके ट्राइब मतलब ट्रेडिशन एंड कल्चर को हम लोग एंकरेज करेंगे, उनको थोपा थोपेंगे नहीं। ये फर्स्ट पॉइंट है, इंग्लिश में मैंने लिखा है, आप पढ़ लो और मैं हिंदी में समझा दे रही हूँ। दो नंबर पॉइंट में बोला था कि ट्राइबल का जो लैंड है या फिर जो ज़मीन है या फिर जो जंगल है उसको हम लोग प्रोटेक्ट करेंगे। तीन नंबर पॉइंट में बोला था हम लोग एक टीम बनाएंगे, जो टीम मेंबर हम लोग बनाएंगे वो उनके कम्युनिटी के लोग को भी में से किसी एक को बनाएंगे, उनको हम लोग स्पेशल ट्रेनिंग देंगे या फिर प्रोफेशनल टीचिंग देंगे जिससे कि वो ट्राइबल कम्युनिटी को थोड़ा हेल्प कर पाएंगे, मतलब बेटरमेंट। क्योंकि आ, हम वो नहीं चाहते थे कि बाहर किसी से ट्रेनिंग मिले, मतलब बाहर कोई आदमी जाके उनको ट्रेनिंग दे, वहाँ का अंदर का ही कोई आदमी थोड़ा ट्रेनिंग दे जिससे कि वो डेवलप कर पाए। And the fourth point is उनके ऊपर हम लोग ओवर एडमिनिस्ट्रेशन नहीं करेंगे, ज़्यादा प्रेशर नहीं करेंगे, ज़्यादा ओवर हेल्प ना करेंगे, उनको कभी फील ना हो कि ये लोग तो हम लोग को ज़्यादा ही सब्सिडीज़ दे रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए। एंड नंबर फाइव इज़ हम लोग उनके ऊपर जो पैसा खर्च कर रहे हैं या फिर जो भी कर रहे हैं को हम लोग जज नहीं करेंगे। ये फाइव नंबर वाला पॉइंट मैं ठीक से नहीं एक्सप्लेन कर पाई, बट मैंने लिख दिया, आप प्लीज़ उसको कॉपी करके उसको समझ जाना। नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर जो बुक मैंने बोला the philosophy of North East Frontier, वो बहुत ही अच्छा बुक है। उसमें उन्होंने बहुत नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर के लाइफस्टाइल, उनके स्टेट, उनके सब कुछ के बारे में लिखा था। यहाँ पे आ, मैं किसी के बारे में मेंशन करना चाहती हूँ, राम मोहनोहर।
पिछले साइट में आपने देखा होगा, राम मनोहर बोल के एक आदमी था, ये जो पंचशील वाला एग्रीमेंट जब निकला था ना, उन्होंने इस चीज़ का बहुत विरोध किया था। क्यों विरोध किया था कि फ़र्स्ट नंबर पॉइंट अगर आपको याद है, उन वेरियर एल्विन ने बोला था एक इनर लाइन होगा या फिर फॉरेस्ट, उनका फॉरेस्ट कंजर्व करना पड़ेगा, बाहर किसी को हम लोग अंदर नहीं डाल सकते। तो राम मोहन बोल के ये जो आदमी थे या फिर जो थे, ये देखिए राम मोहन, मैंने यहाँ पे लिख दिया है, प्लीज़ इसको नोट कीजिएगा। उन्होंने प्रोटेस्ट किया कि हम लोग एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, ये सब क्या है कि एक जगह को आप यहाँ पे बाहर के लोग नहीं जा सकते, ट्राइबल कम्युनिटी, ये तो हम लोग तो इंडिपेंडेंट, हम तो कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं, ये क्या है कि आप एक सर्टेन नॉर्थ ईस्ट को एक ऐसा एरिया बना दे रहे हो ट्राइबल कम्युनिटी। उन्होंने क्या किया था, वो इलीगली वहाँ पे घुसना घुसने गए थे, बट उनको बहुत प्रोटेस्ट सहना, मतलब उनको फिर वहाँ से बाहर निकल गया, फिर उन्होंने बहुत प्रोटेस्ट किया था। ये एक मैं आर्टिकल शेयर करूँ, ये बहुत ही नागालैंड सेव्ड फ्रॉम साधुस, ये आप थोड़ा पढ़िएगा। नागालैंड में साधुस का एंट्री बैन कर दिया था, मतलब नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर में साधुस का एंट्री बंद कर दिया था, क्योंकि वो मानते थे साधुस जाते तो वो जहाँ जाके ट्राइब्स को एक्सप्लॉइट करते थे, उनको ये सब करते थे। ये आप पढ़िएगा। तो ये राम मनोहर का नाम भी आ, उनको जेल हो गया था, फिर वो वापस से वहाँ पे एंट्री करने गए थे। बहुत लॉन्ग स्टोरी है, मैंने यहाँ पे लिख दिया है, बट वो एक ऐसे व्यक्ति थे जो कि फोर्सफुली जा जाते थे। एंड एल्विन चाहते थे कि बाहर का कोई ना जाए, क्योंकि बाहर का कोई जाके उनका लाइफस्टाइल बिगाड़ सकते हैं या फिर उनका आ, आ, ये सब बिगड़ सकता है। तो और मैं कुछ बोल देती हूँ, एल्विन जो चाहते हैं ना, जो ट्राइबल कम्युनिटी होम इंडस्ट्रीज़ में फोकस करे, आ, क्योंकि उनके बेबीज़ अच्छे ना मरे, जल्दी ना मरे, डिजीज़ कम हो, ये सब एल्विन चाहते थे। और Elwin was not against privatization and globalization, but he don't want ये सब जो एलपीजी या फिर आपको पता ही है एलपीजी ये सब लिबरलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन, इसका इफेक्ट ट्राइबल कम्युनिटी पे ना पड़े। उनको हाँ उनको फ़ायदा हो, बट ऐसा नहीं कि उनको उन वो चा एल्विन क्या चाहते थे ना, जो ट्राइबल कम्युनिटी का ग्रोथ हो वो नेचुरली हो, फोर्सफुली ग्रोथ ना हो, उनको खुद ब खुद रहने दो। वो इसलिए वो फोकस करते थे growth of small industry, home industry, ये सब। एंड एल्विन ने नोटिस किया कि बाहर जब लोग आते थे या फिर आउटसाइडर मनी लेंडर्स, वो आके बहुत फोर्स करते थे ट्राइबल कम्युनिटी पे, इसलिए उन्होंने ये सब जो पंचशील एग्रीमेंट है वो साइन किया था। आपको आ, साल आप एक बार देख लेना किस साल में पंचशील एग्रीमेंट साइन हुआ था एंड ये किसने साइन किया था, जवाहरलाल नेहरू पे साइन ने साइन किया था। यहाँ पे मैं वेरियर एल्विन का कुछ इंपॉर्टेंस बुक्स का नाम मेंशन कर दे रही हूँ, प्लीज़ गो थ्रू दिस. और मैंने यहाँ पे कुछ बुक्स का एक्सप्लेनेशन कर दिया, जैसे बागा का मैंने एक्सप्लेनेशन कर दिया, myths in middle India, middle India में ट्राइब्स के बीच में जो ख़राब सोच था या फिर जो वो लोग सोचते थे वो यहाँ पे लिखा है। बोधो बोंदो हिलैंडर के बारे में एक्सप्लेन कर दिया। Tribal art of middle India, tribal art of myth of Orissa, ये सब बुक्स बहुत फेमस है। आप उसके नाम से ही ना आप बना सकते हो। मिथ मिथ जहाँ पे लिखा है आप लिख देना myth which was there in the people of Orissa. तो यहाँ पे आ, आपको पता है पंचशील एग्रीमेंट का बहुत क्रिटिसिज्म भी हुआ था। जो लोग किन लोगों से क्रिटिसिज्म हुआ था, जो कि एसलिमेशन व्यूज़ रखते थे। एसलिमेशन व्यूज़ क्या है मैंने पिछले वीडियोस में भी एक्सप्लेन किया है। जो लोग नहीं चाहते थे कि ट्राइबल कम्युनिटी को अलग किस्म से रखा जाए, जो लोग चाहते थे कि ट्राइबल कम्युनिटी को हिंदू सोसाइटी में मर्ज हो जाए, ऐसा व्यूज़ कहीं ना कहीं जवाहरलाल नेहरू भी रखते थे। जो भी हो उस इसके बारे में मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो मैं नहीं बोलूँगी, आपको पता होगा तो आप लिखिएगा लास्ट में। आ, ये कुछ आप लिख लोगा, ये सुन लो क्योंकि ये काम आएगा। नाइनटीन सिक्सटी टू में चाइनीज़ इन्वेंशन इन्वेशन हुआ था। इसका मतलब चाइनीज़ लोगों को आपको पता ही है नॉर्थ ईस्ट में आ, हमला किया था कुछ नागालैंड में शायद, मुझे उतना खास तो याद नहीं है, बट इन्वेंशन हुआ था, आप लिख लीजिएगा 1962 में। तो तो फिर क्या हुआ था, इंडियन पार्लियामेंट में मतलब भूकंप लग गया था कि सब लोग जवाहरलाल नेहरू को बहुत प्रेशर कर रहे थे, जस्ट because कि जवाहरलाल नेहरू को इतना मतलब आ, उन्होंने पंचशील एग्रीमेंट साइन किया है, नॉर्थ ईस्ट को इतना अलग से रखा है, इसलिए ये सब इन्वेंशन हुआ है, कोई रोक नहीं पाया। तो इसलिए ऑपोजिशन पार्टी ने आ, मतलब फोर्स किया, फिर पुश किया कि दस हज़ार फार्मर्स भेजने को नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर में, नॉर्थ जहाँ पे किसी का एंट्री नहीं था वहाँ पे दस हज़ार फार्मर भेजने को। और क्योंकि वो सिचुएशन इतना ख़राब था, जवाहरलाल नेहरू इतने प्रेशर में पड़ गए थे, तो उन्होंने बोला कि हाँ ठीक देते। तो एल्विन को जब भी ये बात पता चला कि दस हज़ार फार्मर्स नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर में फिर नॉर्थ ईस्ट में भेजा जा रहा है, तो वो तुरंत वहाँ पे गए। तब वो बहुत इल थे, फिर भी वो गए वहाँ पे जाके प्रोटेस्ट किया, मतलब पार्लियामेंट में जाके प्रोटेस्ट किया जहाँ पे ये सब बात हो रहा था। फिर उसके बाद दिन ही उनका तबीयत बहुत ख़राब हो गया, वो बुखार हो गया था, वो मर गए at the age of sixty two. वो बहुत यंग एज में मर गए थे, एट्टी सिक्स सिक्स में। आ, तो फिर क्या हुआ, वो जिस दिन मर गए थे उस दिन भी जवाहरलाल नेहरू आए थे, लाइक उनको मतलब नेक्स्ट दिन सम्मानित करने या फिर जो भी करने। तो उन्होंने बहुत सारे काम किए हैं, लाइक आपको मैंने पहले वीडियोस में ही बोला है, उनको लाइक अपॉइंट ही किया गया था टू सेव द ट्राइब्स, क्योंकि इंडिया के ट्राइब्स का जो सिचुएशन था वो बहुत ख़राब था। अगर वो नहीं रहते, अगर वो उन्होंने ये पंचशील एग्रीमेंट या फिर उन्होंने जो बुक्स लिखा है या फिर जो भी मोनोग्राम्स लिखा है वो नहीं लिखते, तो उनका व्यूज़ या फिर ट्राइबल पीपल का जो व्यूज़ हम लोग कभी समझ में नहीं पाते, या फिर पंचशील एग्रीमेंट कभी साइन ही नहीं होता, या फिर जो एट परसेंट पॉपुलेशन है इंडिया का ट्राइबल कम्युनिटी उनके लिए कभी कोई सोचता ही नहीं। उनका कोई प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है still coming from foreign countries यहाँ पे आके सेटल होके यहाँ के लोगों के बारे में सोचना मीन्स अ लॉट अगर एग्ज़ाम में आपको दिए एल्विन एंड जवाहरलाल नेहरू का रिलेशनशिप प्लीज़ आप मेंशन कीजिएगा पंचशील एंड जो जो मैंने एक्स्ट्रा बोला है उनके लास्ट ईयर के बारे में जो चाइनीज़ इन्वेंशन एक्ट हुआ था वो भी आप मेंशन कीजिएगा प्लीज़। और एक बात, वेरियर एल्विन स्लेवरी के भी बहुत अगेंस्ट थे। उन्होंने ट्राइबल कम्युनिटी के बहुत सारे लोगों को लाइक फंड्स या फिर मनी से हेल्प किया था या फिर आ, आ, उनके बारे में आप ये सब प्लीज़ मेंशन कीजिएगा। एंड ये नॉर्थ ईस्ट में साधुस का एंट्री उन्होंने क्यों बैन किया था मैंने आपको बोला, क्योंकि वो एक्सप्लॉइट करते थे ट्राइबल कम्युनिटी, क्रिश्चियन या फिर उनका भी बंद कर दिया था ना, क्योंकि क्रिश्चियन लोग भी बहुत एक्सप्लॉइट करते थे लाइक उनको कन्वर्ट करके ये सब। ये सब आप प्लीज़ मेंशन कीजिए। मैंने आप मेरा पूरा part one two three and four देखना, सब कुछ देखना एंड उनकी बुक्स के बारे में मेंशन करना, सब कुछ मेंशन करना एग्ज़ाम में। अगर वेरियर एल्विन के बारे में दिया तो, अगर नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर के बारे में दिया, पंचशील के बारे में दिया, तब भी आप एक्सप्लेन करना उनका पर्सनल लाइफ के बारे में, उनका इंटरेस्ट, सब कुछ मेंशन करना। And I know Verrier Elwin पे यूट्यूब पे बहुत कम वीडियोस है। I know मैंने खुद जब मैंने सर्च किया था मुझे एक दो वीडियोस मिला, वो भी मुझे ढंग का लगा नहीं। तो इस वीडियो में मैंने बहुत डिटेल्स में एक्सप्लेन किया है। एंड अगर आप बात करो मटेरियल्स का, तो मटेरियल के लिए आप एक नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर का मटेरियल है वो आप देख सकते हो। अरुणा अरुणाचल टाइम्स ऐसा कुछ मैं मेंशन कर दूँगी उसको कमेंट्स में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर आप ई ज्ञान कोश का देख सकते हो। एंड वीडियो का मैं बोलूँ तो आप किसी का भी मत देखिए, बस। और जो है मुझे जितना नॉलेज है उनका एक वीडियो क्लिप है, आ, उनका कुछ देख सकते हो, जिन्होंने उनके वाइफ ने, उनके जो टीम मेंबर्स थे उन्होंने उनके बारे में बोला है, वो आप देख सकते हो। ये कुछ बुक्स का आप अगर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो वेरियर एल्विन के बारे में। एंड अगर आपको कोई भी डाउट हो, again and again telling you, please do let me know in the comment section. आप मेरे टेलीग्राम चैनल में आके पूछ सकते हो। अगर आपको नोट समझ में नहीं आ रहा है, मेरा हैंड राइटिंग समझ में नहीं आ रहा है, please do let me know. And अगर आपको मेरे से ज़्यादा कुछ पता है या फिर मैंने कुछ गलत बोला है, प्लीज़ कमेंट्स में बताइए। कुछ भी है आप प्लीज़ मेंशन कीजिए, ओके? क्योंकि जिससे कि आपका भी भला हो, मेरा भी फ्यूचर में भला हो, एंड बाकी जो आप मेरे फ्रेंड्स हैं उनका भी भला हो।